नमस्कार, आप देख रहे हैं aaj tak, आपके साथ मैं हूं सईद अंसारी। आज महिला दिवस है। देश की सभी महिलाओं को पूरे aaj tak परिवार की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं, बधाई। महिला दिवस पर आज एक बार फिर से हमारे देश में हमारे देश की महिलाओं ने अपने काम और अपनी काबिलियत का लोहा मनवाया है। सुरक्षा से लेकर हवाई जहाज उड़ाने तक जैसे कई सारे काम महिलाओं ने अपने बूते पर कर दिखाए हैं और जिनके बारे में ये माना जाता था कि ये काम सिर्फ मर्द कर सकते हैं, महिलाएं नहीं। महिलाओं की ये हिम्मत, ये हौसला आपको कम से कम आज के दिन महिला शक्ति को सलाम करने के लिए मजबूर कर देगा और ऐसा करके आप गर्व महसूस करेंगे।
सरहद से समुद्र तक, आज की नारी का हौसला, आज की नारी की हिम्मत, महिला शक्ति की नायाब तस्वीरें, आज की नारी सब पर भारी। यूं तो महिलाएं हर महीने, हर दिन और हर पल हर क्षमता का लोहा मनवाती हैं, लेकिन 8 मार्च है वो एक अदद दिन जब महिलाओं की इस शक्ति को जरा रुककर, जरा फुर्सत से देखने, समझने का मौका मिलता है। और आज फिर वो दिन था और महिलाओं ने इस दिन अपने जज्बे से वो सब कुछ कर दिखाया जिसकी शायद आपने कल्पना नहीं की होगी। अपने बूते हवाई जहाज उड़ाया, अपने दम दिल्ली की सुरक्षा संभाली, जंगी जहाज पर मजबूती से मोर्चा संभाला, घोड़े की सवारी करके विधानसभा पर दस्तक दे दी।
आज ये तस्वीरें सिर्फ महिलाओं को ही नहीं बल्कि पूरी देश और दुनिया को गर्व से भर देंगी। देखिए हिम्मत, हौसले और जुनून का ये सिलसिला। अलायंस एयर ने महिला दिवस पर बरेली के लिए एक नई उड़ान शुरू की, तो भला कमान महिलाओं को सौंपने का इससे अच्छा मौका नहीं हो सकता था। इस उड़ान में पायलट से लेकर फ्लाइट स्टीवर्ड तक हर मोर्चे पर महिलाएं ही थी। अगर महिलाएं अपने बूते पूरी उड़ान संभाल रही हैं तो एयर ट्रैफिक कंट्रोल करने जैसा तकनीकी काम भी वो उसी दक्षता से कर रही हैं। सोमवार को महिला दिवस पर दिल्ली एटीसी की एक पूरी शिफ्ट महिलाओं ने संभाली और आसमान के बाद सीधे आपको समुद्र की लहरों में ले चलते हैं। जंगी जहाज आईएनएस शक्ति पर 2 दशक के बाद महिला अफसर की तैनाती की गई और आज वो बखूबी हर जिम्मेदारी संभाल रही हैं। आसमान, समुद्र के बाद अब जमीन भी देख लीजिए। देश की राजधानी दिल्ली में सुरक्षा के हर मोर्चे पर महिलाएं सिपाही और अफसर मजबूती से अपनी भूमिका निभा रही हैं। यहां तक कि संकट की घड़ी में सबसे पहले मदद देने वाली पीसीआर वैन का एक बड़ा बेड़ा भी सिर्फ महिलाओं ने ही संभाला है। आज जब इनका फ्लैग मार्च निकला तो तस्वीर जोश से भर देने वाली थी।
अरे दोनों तरफ जो दिल्ली पुलिस की पीसीआर वैन आप देख रहे हैं, ये आधी आबादी यानी नारी शक्ति को बयां करते हैं। दिल्ली पुलिस की इस पीसीआर वैन की ताकत का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि लॉकडाउन के दौरान तकरीबन इन पीसीआर में 950 प्रेग्नेंट वुमेन अस्पताल छोड़ी गई, जिसमें 9 बच्चे इसी पीसीआर वैन में जन्म लिए। ये पीसीआर वैन जो पूरी तरीके से महिला पुलिस कर्मियों पर आधारित है। ये पीसीआर में आप सर्विस करती हैं, किस किस तरह की कॉल्स आती है और कितना चैलेंज होता है?
इसमें सभी प्रकार की कॉल्स आती हैं, जैसे एक्सीडेंट के हैं, चाइल्ड मिसिंग है, अदर कॉल्स भी आती हैं और बहुत सारी कॉल्स आती हैं। सारी कॉल्स में हेल्प करते हैं हम।
हेल्प करते हैं।
जी सर।
क्या कभी चेज भी करती हैं अगर कोई चैन स्नेचर या बदमाश है ऐसा कुछ आता है
यस, करते हैं बिल्कुल।
बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है कि एक महिला पुलिस होते हुए हम मतलब ड्राइव करते हैं, वो भी दिल्ली जैसे शहर में, क्योंकि यहाँ पे मतलब बहुत भीड़ होती है एक तरीके से, तो यहाँ पे ड्राइव करने में मतलब हमें बहुत प्राउड फील होता है।
देश की राजधानी में? और किस तरह की कॉल्स आती है? कोई ऐसी चैलेंजिंग कॉल, कई ऐसे सामने स्नेचर, उसको चेज करना, पकड़ना?
हाँ जी सर, सभी तरह की कॉल आती है, जैसी हमें सिचुएशन होती है उसी तरीके से हम हैंडल करते हैं।
आप फील्ड का नाम बताइए और इसमें महिलाएं अपना लोहा मनवाने के लिए तैयार हैं। जरा रांची चलिए, जहां महिला सशक्तिकरण को लेकर रांची रेल मंडल ने एक अनोखी पहल की है। महिलाओं को मौका दिया अपनी काबिलियत दिखाने का और मिला ने ट्रेन परिचालन से लेकर स्टेशन प्रबंधन, संचालन, सिग्नल, ट्रेन शंटिंग और सुरक्षा के सारे काम संभाल लिए। कहीं कोई चूक नहीं, कहीं कोई खामी नहीं।
और ये देखिए, एमपी के सबसे शक्तिशाली शख्स यानी सीएम शिवराज सिंह की आज की हिफाजत भी महिलाओं के जिम्मे थी। और सीएम के गृह मंत्री ने भी महिलाओं के सम्मान का अनूठा कदम उठाया। उन्होंने गृह मंत्री की अपनी कुर्सी एक दिन के लिए उस महिला सिपाही के हवाले कर दी जो उनकी हिफाजत में तैनात थी। हर महिला दिवस पर महिलाएं पहले से ज्यादा खुद को साबित करती रही हैं और इस बार भी ये रवायत बनी रही। ब्यूरो रिपोर्ट, Aaj Tak.
आज अगर महिलाओं ने समुद्र से लेकर सुरक्षा तक में अपना जौहर दिखाया है तो बिल्कुल अलग अलग क्षेत्रों में भी महिलाओं ने जोश और खरोश के साथ अपनी शिरकत की है। 103 दिन से लगातार कृषि कानूनों का विरोध कर रहे किसान आंदोलन को आज महिला किसानों ने एक नई शक्ति दी है। सैकड़ों की तादाद में महिलाएं घर, खेत, खलिहान छोड़कर दिल्ली की सीमाओं पर किसान आंदोलन में किसानों के साथ डटी हुई हैं।
घर से खेत खलिहान तक महिला शक्ति, अब आंदोलन के मोर्चे पर भी महिलाएं, धरती पुत्रों के साथ महिलाओं का दम। 103 दिन से किसान खेती कानूनों को लेकर जंग लड़ रहे हैं, लेकिन सोमवार को दिल्ली की सरहदों पर जमे इन किसानों के लिए दिन कुछ खास था। खास इसीलिए क्योंकि कल तक जो महिलाएं उनका घर संभालने के साथ साथ खेत पर उनकी सबसे बड़ी मददगार बनी थी, वो आज आंदोलन के मोर्चे पर भी आ डटी। हाथों में आंदोलन के झंडे, बैनर लेकर महिलाएं मुहिम में मजबूती से आकर शरीक हो गईं। महिला दिवस की ये सबसे शानदार तस्वीर थी। महिला दिवस पर महिलाओं की ताकत का ये नजारा काफी कुछ कह गया, बता गया और जता गया कि क्या घर और क्या खेत, और इससे आगे बढ़कर हकों की आवाज बुलंद करने का मोर्चा ही क्यों ना हो, वो किसी में भी पीछे नहीं है। पहले गाजीपुर की तस्वीर देखिए। महिला किसानों ने हाथों पर इनकलाब की मेहंदी रचाई। सीधा संदेश था कि हम किसी से कम नहीं।
महिला दिवस है और आंदोलन जो किसानों का चल रहा है वहां भी महिलाएं बागडोर संभालेंगी। किस तरीके से संभालेंगी, क्या यहां से संदेश देंगी, वो इनकी मेहंदियों में साफ दिखता है। यह है इंकलाबी मेहंदी, यानी किसान एकता और जो महिला सशक्तिकरण है दोनों को दर्शाने के लिए मेहंदी की पूरी रस्म है। आज जो भी महिलाएं यहाँ पर इसका हिस्सा बनेंगी उनके हाथों में सजेगी मेहंदी। आमतौर पर महिलाओं के लिए मेहंदी बहुत कुछ मायने रखती है और जब भी त्योहार होता है तो मेहंदी रचाई जाती है, लेकिन आज अलग मतलब से ये मेहंदी रचाई गई है।
टीकरी बॉर्डर पर भी महिला किसानों ने मजबूती के साथ मोर्चा संभाला। उनकी आवाज में भरोसा था, उनकी बातों में तर्क शक्ति थी और सबसे बढ़कर ये इरादा था कि वो हर मोर्चे को कभी भी मजबूती के साथ संभाल सकती हैं।
ਅਸੀਂ ਅੰਦੋਲਨ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਰਕੇ ਆਏ ਆ, ਕਰਕੇ ਘਰ ਛੱਡ ਕੇ ਆਏ ਆ ਕਿ ਜੋ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫਸਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜੋ ਸਾਡੀ ਫਸਲ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹਾਂ।
ਆਏ ਆ ਆਪਦੇ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਲਈ। ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਸਾਨੂੰ ਕੰਮ ਹੈ, ਇਹੀ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦਾ। ਜੇ ਸਾਡੇ ਖੇਤੀ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਦਲੇ ਨਾ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿਣਾ, ਜਿੰਦੇ ਲਾ ਕੇ ਆ ਗਏ ਅੱਜ।
महिलाएं यूं तो किसान आंदोलन के दौरान खेतों पर हर काम संभाल रही थी, लेकिन अब उनकी दिल्ली की सरहदों पर सीधी मौजूदगी बता रही है कि वो हर हुनर में माहिर हैं और हर चुनौती से जूझने का जज्बा उनमें है। आशुतोष और कुमार कुणाल के साथ aaj tak ब्यूरो।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aaj tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।